हम जानते हैं कि मेगनीशियम 2,8,2 को अक्रिय गैस विन्यास 2,8 प्राप्त करने के लिए दो इलेक्ट्रोनों का त्याग करना होगा लेकिन क्लोरीन परमानों को अक्रिय गैस विन्यास प्राप्त करने के लिए मात्र एक ही इलेक्ट्रोन की आवशक्ता होती है सोचिए मैगनीशियम द्वारा त्यागे गए दो इलेक्ट्रोनों का समायोजन कैसे होगा यहाँ क्लोरीन के दो परमानू मैगनीशियम के एक परमानू के साथ बंद बनाने में भाग लेते हैं अर्थात प्रतेक क्लोरिन परमानू मेगनीशियम द्वारा त्यागे गए दो इलेक्ट्रोनों में से एक एक इलेक्ट्रोन को ग्रहन कर अक्रिय गैस विन्यास दो आठ आठ प्राप्त करता है। यही कारण है कि योगिक कसुत्र MgCl2 होता है। क्या आप मेगनीशियम आयन पर उत्पन आवेश की संख्या बता सकते हैं। मेगनीशियम क्लोराइड बनने की बिंदू सरचना। आईए अब हम एक और योगिक को देखें जो की कैल्शियम और ऑक्सिजन से मिलकर बना है। कैल्शियम की परमानों संख्या 20 तथा ऑक्सिजन की परमानों संख्या 8 है। इनके इलेक्ट्रोनिक विन्यास लिखकर बताईए वे कैसे अक्रिगेस विन्यास प्राप्त करेंगे। हमने देखा कि कैल्सियम के बहातम कक्ष में दो इलेक्ट्रोन है जबकि ऑक्सिजन के बहातम कक्ष में छे इलेक्ट्रोन है अता कैल्सियम के लिए दो इलेक्ट्रोन त्यागना और ऑक्सिजन के लिए दो इलेक्ट्रोन ग्रहन करना आसान है इस प्रकार ऑक्सिजन कैल्सियम द्वारा त्यागे गए दो इलेक्ट्रोनों को ग्रहण कर आयनिक बंद बनाता है। कैल्सीयम ऑक्साइड के कैल्सियम तथा ओक्सिजन आयनों पर आविश क्या होंगे। कैल्सियम ऑक्साइड बनने क्या इलेक्ट्रोन बिंदु सरचना। अभी तक हमने देखा कि तत्वों के आबंधन में एक परमानु द्वारा एक या दो इलेक्ट्रोन त्यागे जाते हैं तथा दूसरे परमानु द्वारा क्रहन किये जाते हैं आईए अब एक और उधारन ऐलुमुनियम का देखते हैं एलुमुनियम तथा क्लोरिन की परमानु संख्या क्रमशह 13 तथा 17 है इलेक्ट्रोन के इस्थानांतरन द्वारा एल्सील 3 के इलेक्ट्रोन बिंदू सरशना बनाईए एलुमुनियम क्लोराइट बनने की बिंदू सरचना हमने उधारनों में देखा कि बंद बनाने के लिए सोडियम एक इलेक्ट्रोन का त्याग करता है वहीं ओक्सिजन को दो इलेक्ट्रोनों की आवशक्ता होती है अर्थार दो इलेक्ट्रोन ग्रहन करता है इस प्रकार दोनों के बहतमकक्ष पे आठ-ाठ इलेक्ट्रोन हो जाते हैं सोचिए, यदि सोडियम तथा ओक्सिजन के मद्य आबंधन हो, तो बनने वाले योगिक सोडियम ओक्साइड का सुत्र क्या होगा? आइनिक बंध कैसे बनेगा? दिये गए इलेक्ट्रोन बिंदू सरचना चित्र को इलेक्ट्रोन इस्थानांतरन दर्शाते हुए पूरा कीजिए सोडियम ओक्साइड बनने की बिंदू सरचना